ओम सिरीगनी सायनमा दोस्तू एश्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक श्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 दिसंबर सुक्रवार की राशी फल के बारे में कि यह दिन सिंग राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगोसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्ट हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्ट हो सकते हैं इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साती साथ आज आपके प्रते कारे सरलता पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी धर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन सुख भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजनाएं और विचार धरा की नवीनता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अने को इक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा आज आपको घर परिवार और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना, जाप और अध्यात्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार्य छेत्र के सवी काम सफल होंगे अठके हुए कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं ग्रहें एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे आज का समय आपके लिए काफी उतार चलाव से भरा रहने के बावजूद भी काफी अच्छा रहने वारा है मुस्किल हालात से बचने के लिए आपको एक अच्छी बजट योजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अमल भी करने की आवशकता है अन्यता आप फाइनेंसियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्यभार की आज अधिकता रहेगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन, सौंदर्य प्रशादन, आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैंसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़े साथी साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर रालें माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ती असंभव है साथी साथ किरोध पर नियंत्रन एम वानी पर आज आपको सहियम रखना पड़ेगा ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें आग पानी और वाहन दुरगटना से समल कर रहें बदनामी और निसेदादमक विचारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा दैनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा साथी साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर में कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल्जाने के लिए किसी की सला आप अवश चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने से मुसीबत में आज आप फस सकते हैं यात्राओं को भी आज आप टालें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तों प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वहवी आज समाप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेगा और आपके रिस्ते में मजबूत ही आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिस्ते में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वह मिल सकता है तो आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती है रोमांटिक आकरसन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाय में धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेस करना लाबदायक रहेगा कारे छित्र में आज माहूल काफी अच्छा रहेगा और वेवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्थ होने की संभाव न रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचे करने का भी प्रत्न सफल हो सकता है साथ साथ आज आपको अपने वैवसाइक को लेकर कोई यात्राइं हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक प्रेणाम प्राप्त होगा जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, विध्यारतियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है, दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है, दोस्तो ब्रहम भें वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा, वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है, जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा, स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मांसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें, तनाव को दूर करने के लिए अप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें। तो इसका भोग सबसे पहले आप मा लक्षमी को लगाएं, इसके बाद आप इस खीर को गरीबों में बाटें, या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही, मा लक्षमी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी, और आपके जीवन में जो भी धन सम्मंदित परिशानिया चल लगी हैं, समस्त परिशानियों को अंत करेंगी, और आपके घर में धन सुक संपत्ती का वास होगा, मा लक्षमी आपके घर में वास करेंगी, या दोस्तो मा लक्षमी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै मा में अवश्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, धन्यवाद